अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस क्लास में, इस लेक्चर में इंशाअल्लाह Ellipse और Hyperbola के बारे में हम पढ़ेंगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम इनका टेबल पढ़ेंगे, जैसे हमने Parabola का टेबल पढ़ा था। और Ellipse और Hyperbola में काफ़ी सिमिलैरिटीज़ हैं। डायग्राम में तो खैर बहुत ज़्यादा फ़र्क है, दिखने में डायग्राम तो कोई दूर दूर तक सेम नहीं लगती, लेकिन अगर आप इनकी वैल्यूज़ देखो तो आपको बहुत ही सिमिलर लगेंगी। इवन इनका टेबल जो है वो 90% सिमिलर है। तो मैं एक साथ ही करवाऊंगा ताकि आप लोगों को याद करने में आसानी हो जाए। सबसे पहली बात करते हैं Ellipse. देखो, Ellipse को डिफाइन करने के दो तीन तरीके हैं। सबसे बेसिक डेफिनेशन मैंने लिखवा दी है। Parabola में मैंने बताया था कि जितने भी कॉनिक सेक्शन हैं उनकी डेफिनेशन एक ही है। डेफिनेशन क्या है कि लोकस ऑफ पॉइंट, मतलब लोकस ऑफ पॉइंट या आप सेट ऑफ पॉइंट बोल दो आ, आसान लैंग्वेज में, कि जिनका डिस्टेंस एक फिक्स पॉइंट से डिवाइडेड बाय डिस्टेंस एक फिक्स लाइन से, यह हमेशा रेशो सेम रहता है। अब ये रेशो अगर वन के बराबर हो तो Parabola होता है, अगर ये रेशो जीरो और वन के दरमियान हो तो उसको Ellipse कहते हैं, और अगर ये रेशो ग्रेटर देन वन हो तो उसको आप Hyperbola कहते हो। ठीक है, तो डेफिनेशन क्या है? Set of points whose distance from focus bear a constant ratio. उस कांस्टेंट रेशो का नाम क्या है? इसेंट्रिसिटी। Ellipse में इसेंट्रिसिटी क्या होती है? जीरो और वन के दरमियान होती है। To its perpendicular distance from directrix, मतलब फोकस से डिस्टेंस डिवाइडेड बाय डायरेक्ट्रिक्स से डिस्टेंस, ये जो है ये जीरो और वन के दरमियान होता है Ellipse के अंदर। ठीक है, अब Ellipse का आ, देखो इसेंट्रिसिटी का अगर आप फॉर्मूला लिखो ना तो सबसे बेसिक फॉर्मूला क्या है? Distance of point from focus divided by distance of point from directrix. Point मतलब आ, किसी भी शेप के ऊपर जो भी आप पॉइंट पिक करो। Ellipse और Hyperbola में इसेंट्रिसिटी का एक और फॉर्मूला भी हम कंसीडर करते हैं, और वो फॉर्मूला क्या होता है? सी अपॉन ए। इस फॉर्मूले के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ, उससे पहले आपको डायग्राम समझ आनी चाहिए। जैसे डायग्राम समझ जाओगे तो फिर इसके बारे में भी हम कुछ डिस्कस कर लेंगे। ये मैंने Ellipse बनाया हुआ पूरा, ठीक है, ये एक Ellipse शेप है। ठीक है, आती कैसे मैंने बताया था कॉनिक सेक्शन में अगर आपके पास एक राइट सर्कुलर कोन है और उसको आप बिल्कुल parallel to the horizontal cut ना करो, ठीक है, आप बिल्कुल हल्का सा एंगल दे दो, जिसको कहते हैं ना, ये सीधा हल्का सा मैंने टिल्ट कर दिया। अब टिल्ट करके अगर आप राइट सर्कुलर कोन को काटोगे, इंटरसेक्ट करोगे, तो आपके पास जो शेप आएगी उसको आप Ellipse बोल रहे होते हो। ये आपके पास बहरहाल Ellipse आ गया। अब कुछ बेसिक बातें पढ़नी है। सबसे पहले ये जो लाइन है ये डायरेक्ट्रिक्स है। Ellipse और Hyperbola में आपको दो डायरेक्ट्रिक्स मिलेंगे, एक यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स मिल गया, एक आपको यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स मिल गया। अब दो डायरेक्ट्रिक्स होते हैं ना, तो इसको हम, इसका प्लूरल क्या है? डायरेक्ट्रिसेस। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे दो फोकस होंगे, ये आपको नजर आ रहा है, एक फोकस ये है, एक फोकस ये है, तो इसको हम बोलते हैं फोसाई, FOCI, मतलब जमा जो है ना फोकस की, उसको फोसाई बोल देते हो, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे दो वर्टेक्स मिलेंगे। अच्छा, Parabola में वर्टेक्स एक ही होता था, ठीक है, यहाँ पे एक वर्टेक्स यहाँ पे और एक वर्टेक्स यहाँ पे मिल जाएगा। मैंने वहां पे भी आपको बताया था कि वर्टेक्स का मतलब होता है कि जब शेप अपने एक्सिस से मिल रही है, तो ये Ellipse अपने एक्सिस से इस पॉइंट पे मिल रहा है, इसी तरह इस पॉइंट पे भी मिल रहा है। अच्छा जी, वर्टेक्स है, जमा इसकी क्या हो जाएगी, वर्टिसेस, ठीक है। यहाँ पे आ, अगर आप देखो Ellipse Parabola के अंदर एक ही एक्सिस था, एक्सिस ऑफ Parabola जिसको आप बोल दिया करते थे। Ellipse और Hyperbola के अंदर दो दो एक्सिस होते हैं, ठीक है। इन दो एक्सिस को टुगेदर मतलब एक साथ हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस में दो एक्सिस आ जाते हैं। अगर मैं Ellipse की बात करूं तो एक तो इस वाले एक्सिस को आप बोलते हो मेजर एक्सिस। मेजर एक्सिस की डेफिनेशन ये है कि ऐसा एक्सिस जो वर्टिसेस से पास कर रहा हो, फोसाई से पास कर रहा हो और सेंटर ऑफ Ellipse से पास कर रहा हो। ये मैंने सेंटर बनाया हुआ है, ठीक है। ये Ellipse जो है ओरिजिन के ऊपर है, that's why इसके सेंटर के कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो है, ठीक है। तो मेजर एक्सिस ऐसा एक्सिस होगा, सबसे पहली बात ये बड़ा एक्सिस होगा, Ellipse के अंदर एक बड़ा एक्सिस होगा, एक छोटा एक्सिस। तो मेजर एक्सिस बड़ा है जिसपे सेंटर है, जिसपे फोसाई है, जिसपे वर्टिसेस है, ठीक है। तो एक मेजर एक्सिस हो गया। दूसरा माइनर एक्सिस होता है। अगर आप इसको देखो ना, ये पूरा क्या है, माइनर एक्सिस है, तो ये माइनर एक्सिस हो जाएगा, ये पूरा मेजर एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। और कंबाइन आप इसको क्या बोल देते हो, प्रिंसिपल एक्सिस। दो प्रिंसिपल एक्सिस होते हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा जी, और मजीद पढ़ते हैं इसके बारे में। आ, फोकस के कोऑर्डिनेट जो है ना वो आपने यहाँ पे लेट किए हैं सी कॉमा जीरो, ठीक है। वेयर सी का मतलब क्या है, मैंने मेंशन भी किया हुआ है। अच्छा, मैंने देखो डायग्राम इस तरफ जो है और इस तरफ जो है वो सेम ही है, ठीक है, बस इस तरफ डायरेक्शन की वजह से आपने नेगेटिव किया हुआ है, बाकी तो हर चीज सेम है। ओरिजिन सेंटर से लेके ये पूरा डिस्टेंस जो है ये किसके बराबर है, सी के बराबर है। That's why focus के कोऑर्डिनेट क्या है, c comma zero, negative x axis पे, इसलिए मैंने माइनस सी कॉमा जीरो लिख दिया। अच्छा जी, सेंटर से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस जो है ये मैंने किसके बराबर लेट किया है, ए के बराबर। That's why vertex के कोऑर्डिनेट है ए कॉमा जीरो, माइनस इसलिए क्योंकि नेगेटिव एक्स एक्सिस पे और जीरो इसलिए क्योंकि पॉइंट एक्स एक्सिस के ऊपर है, वाई वैल्यू उसकी जीरो है। और ये डायरेक्ट्रिक्स तक का डिस्टेंस। अब सवाल ये कि ए अपॉन ई कैसे आया, ये पूरी डेरिवेशन है। डेरिवेशन करने के बाद हमने प्रूफ किया कि सेंटर से लेके डायरेक्ट्रिक्स तक का डिस्टेंस, ये जो मैंने नीचे मेंशन किया हुआ पूरा, ये ए अपॉन ई के बराबर है। तो डेरिवेशन में जाने की जरूरत नहीं है, रिजल्ट आपने देख लिया कि ये पूरा डिस्टेंस जो है ये ए अपॉन ई है। आपको पता है जब कोई line parallel to y axis होती है तो उसकी इक्वेशन में एक्स आता है, ठीक है। और फिर आप ये देखते हो कि वो लाइन वाई एक्सिस से कितना दूर है, मतलब उस लाइन और वाई एक्सिस में कितना डिस्टेंस है।
अगर आप डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन लिखने लगो, ठीक है, तो ये पैरेलल टू वाई एक्सिस है, इसका मतलब इसकी इक्वेशन में एक्स आएगा। दूसरी चीज़, ये पूरा डिस्टेंस क्या है, ये पूरा डिस्टेंस हमने ए अपॉन ई के बराबर लेट किया हुआ है। दैट्स वाई ये हो जाएगा x equal to A upon E, और डायरेक्शन की वजह से नेगेटिव ए अपॉन ई हो जाएगा इस वाले डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन, ठीक है। ये जो माइनर एक्सिस है, ठीक है, आ, अगर देखा जाए तो मैंने बताया था आ, कोई भी शेप अपने एक्सिस से जब मिलती है तो उस पॉइंट को वर्टेक्स बोलते हो। तो असूली तौर पे Ellipse इन दो पॉइंट पे भी अपने एक्सिस से मिल रहा है और इन दो पॉइंट पे भी तो अपने एक्सिस से मिल रहा है ना, बेशक वो माइनर एक्सिस है लेकिन एक्सिस से तो मिल रहा है। दैट्स वाई इनको हम को वर्टेक्स कहते हैं, ठीक है। ये वर्टेक्स है और ये को वर्टेक्स है। Ellipse अपने मेजर एक्सिस से जब मिलेगा जिस पॉइंट पे उसको आप वर्टेक्स बोलोगे, और Ellipse अपने माइनर एक्सिस से जिस पॉइंट पे मिलेगा उसको आप को वर्टेक्स बोल दोगे, ठीक है। और इनका हमने क्या लेट किया हुआ है कि ये पूरा डिस्टेंस जो है, ये पूरा डिस्टेंस बी के बराबर है। दैट्स वाई इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे जीरो कॉमा बी। जीरो इसलिए एक्स वैल्यू क्योंकि ये पॉइंट वाई एक्सिस के ऊपर है तो इसकी एक्स वैल्यू जीरो। और अगर नीचे आ जाओ अगेन वो ये बस आपने माइनस भी कर दिया। मैं रिकमेंड करूंगा आप इसका जो पीडीएफ है वो लाजमी देखना, क्योंकि वीडियो में शायद ये छोटी छोटी चीज़ें क्लियर ना हो। अब मेरे पास जितना बोर्ड है उतना ही मैं कर सकता था। तो जो तस्वीर है वो काफ़ी एच डी क्वालिटी की है, उसमें आपको कोई भी चीज़ जो बोर्ड पे लिखी हुई है सब नज़र आ जाएगी, किसी में भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी। अच्छा जी, ये हो गया। तो को वर्टिसेस मैंने आपको बता दिए। उसके बाद लेटस रेक्टम यहाँ पे बनेगा, ठीक है। लेटस रेक्टम आपको देखने में लग रहा है, मैंने लास्ट क्लास में बताया था, पैरा जब Parabola मैंने पढ़ाया था, तीन चीज़ें मैंने Parabola में बताई थी। पहली चीज़ कॉर्ड। कॉर्ड हर शेप का होता है। जैसे अगर मैं एक पॉइंट यहाँ पे पिक कर लूँ, एक पॉइंट मैं यहाँ पे पिक कर लूँ, इन दो लाइन को जो इन दो पॉइंट को जो लाइन मिला रही है उसको आप क्या बोलोगे, कॉर्ड, ठीक है। ऐसा कॉर्ड जो फोकस से पास करे, लेट कर लो एक पॉइंट यहाँ पे है, एक पॉइंट यहाँ पे है, ये कॉर्ड है जो फोकस से पास कर रहा है, तो इसको आप बोलते हो फोकल कॉर्ड, ठीक है। एक तीसरा कॉर्ड था जो फोकल कॉर्ड तो था लेकिन वो एक्सिस पे परपेंडिकुलर है। जैसे इसको देखो, ये अभी कॉर्ड ही है ना, ये Ellipse के दो पॉइंट को ज्वाइन कर रहा है, फोकस से भी पास कर रहा है, तो ये फोकल कॉर्ड है, लेकिन ये मेजर एक्सिस के ऊपर क्या है, परपेंडिकुलर है। तो मैंने बताया था ऐसा फोकल कॉर्ड जो अपने एक्सिस के ऊपर, अगर आप Ellipse की बात करो तो Ellipse में मेजर एक्सिस के ऊपर अगर वो 90 डिग्री बनाए तो उस वाले फोकल कॉर्ड को आप क्या बोलते हो, लेटस रेक्टम। अब Ellipse के अंदर भी आपको दो लेटस रेक्टम मिलेंगे क्योंकि दो फोकस हैं, तो इसकी जमा जो है, प्लूरल जो है, उसको हम बोलते हैं लेटरा रेक्टा, ठीक है, लेटरा रेक्टा, ये जमा होगी लेटस रेक्टम की, ठीक है। तो मेरे ख्याल में मैंने हर चीज़ जो Ellipse की बनी हुई है एक एक चीज़ मैंने एक्सप्लेन कर दी है। एक तो बेसिक शेप है Ellipse की। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ देख लो कि ये पूरा सी है और ये पूरा ए है। सेंटर से लेके फोकस तक का डिस्टेंस सी, सेंटर से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस स्मॉल ए, ठीक है। तो Ellipse के अंदर ये ए जो है ये हमेशा ग्रेटर होगा सी से, क्योंकि ऐसा पॉसिबल है कि फोकस डायग्राम से बाहर चला जाए, नहीं, तो इसका मतलब सी जो है वो हमेशा छोटा रहेगा ए से। ए तो है ना सेंटर से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस, तो मैंने ये चीज़ मेंशन की है। अच्छा ये तो एक और चीज़ मेंशन है, आ, ये भी अपने यहाँ पे लिख लो कि ए जो है वो भी हमेशा ग्रेटर होगा सी से, ए कभी भी लेस नहीं हो सकता, लेस का मतलब सी ग्रेटर हो जाए, सी ग्रेटर नहीं हो सकता। इसी तरह बी जो है वो हमेशा छोटा होगा, क्योंकि अगर बी बड़ा हो गया तो मेजर एक्सिस तो फिर छोटा हो जाएगा ना। अगर ये ए डिस्टेंस जो है ये छोटा हो जाए और बी डिस्टेंस बड़ा हो जाए तो फिर तो गलत हो जाएगा, फिर तो वो सीन ही अलग हो जाएगा, फिर मेजर एक्सिस छोटा हो जाएगा और Ellipse में मेजर एक्सिस छोटा नहीं होता। तो इसका हल ये होता है, आप लोगों को ये भी सवाल हो सकता है अगर मैं Ellipse इस तरह बना रहा हूँ, ठीक है, तो अब तो ये छोटा हो जाएगा, अब ये बड़ा हो जाएगा, लेकिन फिर हम क्या करते हैं, हमने डेफिनेशन मेजर एक्सिस की क्या रखी हुई है, मेजर एक्सिस बड़ा एक्सिस है क्या, ठीक है, तो फिर हम मेजर एक्सिस वाई एक्सिस के ऊपर लेते हैं, ठीक है, फिर आपका सेंटर, वर्टिसेस, फोकस, ये सब वाई एक्सिस पे शिफ्ट हो जाते हैं। तो अब ए क्या हो जाएगा, अब ए ये पूरा हो जाएगा, सेंटर से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस, ये पूरा ए हो जाएगा और ये पूरा बी हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों सिचुएशन में आपने देखा कि अगर Ellipse इस डायरेक्शन में बने, मतलब हॉरिजॉन्टली वो एक्सटेंड हुआ हुआ है, तो ये पूरा ए है और बी से ग्रेटर होगा, और अगर वो वर्टिकली एक्सटेंड हुआ हुआ है तो अब हम ए वाई एक्सिस पे ले लेंगे इस पूरी लेंथ को और बी इसको ले लेंगे, अभी भी ए जो है वो ग्रेटर ही होगा बी से, ठीक है। तो इस असूल को याद रखना, ए जो है वो बी से ग्रेटर है और ए जो है वो हमेशा सी से ग्रेटर होगा। अब आ जाओ इसेंट्रिसिटी पे, पहले मैं समझा दूं आप लोगों को। इसेंट्रिसिटी का एक फॉर्मूला तो मैंने पहले बताया था ना, आ, किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस फोकस से, किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस डायरेक्ट्रिक्स से, उसको डिवाइड करो तो आपके पास इसेंट्रिसिटी आती है। इसेंट्रिसिटी का Ellipse और Hyperbola में एक और फॉर्मूला भी होता है, Parabola में एग्जिस्ट नहीं करता क्योंकि Parabola में सेंटर नहीं है ना, ठीक है, ये Ellipse और Hyperbola के लिए है कि इसेंट्रिसिटी होती है C upon A, where C क्या है, सेंटर से लेके फोकस तक का डिस्टेंस, वही जो मैंने बताया C, divided by A, A क्या है, सेंटर से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस। तो Ellipse और Hyperbola में इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला ये होता है। Ellipse का एक स्पेशल केस होता है जिसको आप सर्किल बोलते हो, ठीक है। कैसे भाई, एक Ellipse है, ठीक है, इसमें ये पूरा ए है, ये पूरी चीज ए के बराबर है और ये पूरी चीज बी के बराबर है, ये ए है और ये बी है। अब सोचो अगर Ellipse के अंदर मैं इसको इस तरह करता जाऊं, मतलब फोकस को मैं जैसी करीब लाता जाऊंगा ना, मैं जरा आप लोगों को थोड़ी पिक्चर दिखाता हूं इसकी, जैसे ही फोकस करीब आता जाएगा तो Ellipse के साथ देखना क्या होता जाएगा। मैं एक Ellipse बनाता हूं इस तरीके से, अब फोकस मैं करीब ले आता हूं, जैसे ही फोकस करीब होते जाएंगे ना, अब आपका Ellipse तकरीबन सर्किल के करीब बनता जाएगा।
ठीक है। जितने फोकस करीब होते जा रहे हैं सेंटर से, आपका Ellipse जो है वो सर्कल के करीब तर होता जाएगा। एक वक्त आएगा कि फोकस बहुत ही करीब हो गए कि ऑलमोस्ट डिस्टेंस जीरो के बराबर हो रहा है, तो अब जो आपका Ellipse बनेगा वो ऑलमोस्ट सर्किल बन जाएगा, ठीक है। अब ऐसी कंडीशन में अगर आप ए निकालोगे और बी निकालोगे तो ए ऑलमोस्ट बी के बराबर हो जाएगा। कब? जब आपके फोकस अंदर आते जा रहे हैं, अंदर आते जा रहे हैं, आपकी शेप जो है वो सर्किल बनती जा रही है, तो ये ए डिस्टेंस जो है अभी छोटा होता जाएगा, बी बड़ा होता जाएगा, लेकिन अभी भी ए बड़ा है बी से, ठीक है। लेकिन एक ऐसा वक्त आएगा कि जब ए और बी के एग्जैक्ट बराबर हो जाएगा। और ये कब होगा? ये उस वक्त होगा जब ये फोकस जो है ये अपने सेंटर से मिल जाएंगे। जैसी फोकस अपने सेंटर से मिल गए तो ए है वो बी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब जो आपके पास शेप आएगी वो क्या होगी? सर्किल होगी। और आपको पता है ए और बी ये दोनों चीजें क्या होंगी? रेडियस होंगी। जैसे एग्जाम्पल लो, ये नॉर्मल फोकस था ना, ये पूरा डिस्टेंस ए था, ये पूरा डिस्टेंस बी था, तो अभी तो सर्किल से बहुत दूर है ये, ठीक है। लेकिन आपने क्या किया, आपने फोकस को सेंटर से करीब लाते गए लाते गए, अब वो क्या बनता गया, अब वो ऑलमोस्ट सर्किल बन गया, ठीक है। तो अगर आप सर्किल ड्रॉ करो इधर, तो सर्किल में आपको पता है ये वाला पूरा डिस्टेंस और ये वाला पूरा डिस्टेंस, देखने में शायद अजीब लग रहा हो, ये पूरा डिस्टेंस ये पूरा डिस्टेंस सर्किल में क्या होगा, हमेशा बराबर होगा। और इसको आप क्या कहते हो सर्किल में, रेडियस कहते हो ना। सेंटर से लेके बाउंड्री तक का डिस्टेंस सर्किल में क्या होता है, रेडियस होता है। तो यहां से आपने दो तीन बातें ऑब्जर्व की। सबसे पहले मैं एक चीज बता दूं, साथ साथ ही मैं हर चीज कवर करवा रहा हूं। Ellipse की जब आप डेरिवेशन करोगे ना, तो उसमें आप एक कंडीशन लेट करोगे, वो कंडीशन होगी कि बी स्क्वायर बराबर है A square minus C square के। अगर सी स्क्वायर की वैल्यू निकालोगे तो A square minus B square आएगी, सी की वैल्यू निकालोगे तो A square minus B square का स्क्वायर रूट। अब मैंने बताया Ellipse की एक स्पेशल टाइप है सर्किल। अगर Ellipse के आप फोकस सेंटर पे ले जाओ तो अब आपको क्या मिल जाएगा, सेंटर मिल, आ, सर्किल मिल जाएगा। तो Ellipse की एक स्पेशल टाइप है ना जिसको आप सर्किल बोलते हो। तो ये होगा कब, जब ए और बी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, तो अब Ellipse कन्वर्ट हो जाएगा सर्किल की फॉर्म में, ठीक है। और जब ए और बी बराबर हो गए तो ये डिफरेंस क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर। जब दोनों क्वांटिटी बराबर होगी तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर, और सी क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर। तो यहां से भी प्रूव हो रहा है कि सी मतलब ये पूरा डिस्टेंस सेंटर से लेके फोकस तक, जैसे ही सी जीरो के बराबर हो गया तो अब आपको क्या मिल जाएगा, एक सर्किल मिल जाएगा, ठीक है। That's why जो सर्किल है उसकी एसेंट्रिसिटी जीरो होती है। क्यों? सर्किल में सी क्या होता है, जीरो के बराबर होता है, ठीक है। सर्किल में सी क्या होता है, जीरो के बराबर होता है। That's why eccentricity क्या होती है सर्किल की, जीरो होती है। और Ellipse की एसेंट्रिसिटी जीरो और वन के दरमियान होती है, क्योंकि आपको पता है फोकस कभी बाहर नहीं जाएगा। फोकस ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है, वन के करीब, इस पॉइंट के करीब हो सकता है, ठीक है। मतलब मैं एक ऐसा Ellipse बनाता हूं जो बहुत ही सर्किल से डेविएट कर रहा है, इस वाले Ellipse को अगर आप देखो, अब इसके फोकस और वर्टिसेस देखो एक दूसरे से बहुत ही करीब होंगे, लेकिन कभी मिल नहीं सकते ये, ठीक है, ये मिल नहीं सकते, ये जहन में रख लेना, ठीक है। वो अगर मिलेंगे तो फिर Parabola बन जाएगा, ठीक है, ये भी सुन लो, जब मिल गए तो फिर वो आपको Parabola मिल जाएगा, फिर कहानियां सारी खत्म हो जाएंगी। तो आपको देखने में लग रहा है सी जो है वो हमेशा लेस ही होगा ए से, वो ग्रेटर नहीं हो सकता। That's why ये जो रेशो है ना सी अपॉन ए, जब सी छोटा होगा ए से तो ये रेशो हमेशा वन से कम होगा। ये मैं सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूँ जो आप पढ़ रहे हो ना कि एसेंट्रिसिटी जीरो और वन के दरमियान होती है, कैसे होती है, ये मैंने रीजन बता दिया आपको कि सी हमेशा छोटा होगा ए से, तो वन के करीब हो सकती है, वन के बराबर नहीं होगी वो, ठीक है। अच्छा जी, तो ये आपने पढ़ लिया, कंडीशन आपने पढ़ ली, मतलब ये वाली पूरी चीज़ मैंने समझाई है, ए ग्रेटर होता है बी से, ए ग्रेटर होता है सी से। अच्छा, इसेंट्रिसिटी में सी की जगह आप ये भी लिख सकते हो, आपने देखा सी बराबर होता है square root A square minus B square upon A, तो आप ये भी लिख सकते हो। तो तकरीबन मैंने आपको Ellipse के बारे में हर चीज़ बता दी है। अगर कोई पॉइंट मिस हुआ होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में भी देख लेंगे जब हम Ellipse को सॉल्व कर रहे होंगे। Ellipse के भी चार केसेस होंगे, आ, जैसे Parabola में छह केसेस थे ना, इसमें छह नहीं होंगे। जो बीच में दो एक्स्ट्रा थे ना कि Parabola इस तरफ बन रहा है और इस तरफ बन रहा है, मतलब नेगेटिव की तरफ मुंह खुला हुआ है, वो वाला नेगेटिव वाले केस नहीं होंगे इसके अंदर। इसके अंदर चार केस होंगे कि जब Ellipse का मेजर एक्सिस एक्स एक्सिस के ऊपर है, दूसरा केस जब उसका एक्सिस वाई एक्सिस के ऊपर है, तीसरा केस जब major axis parallel to X axis है, और चौथा केस कि जब major axis parallel to Y axis है। तो चारों केस इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब आखिरी चीज देख लो, मेजर एक्सिस तो ये पूरा है, ठीक है, लेकिन अगर आपसे बोला जाए लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, तो लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस क्या होगी इन दो पॉइंट्स के दरमियान ये पूरी लाइन जो है। अब इसकी लेंथ क्या है भाई, इतना ए है इतना ए है, तो टोटल क्या हो जाएगा, टू ए के बराबर हो जाएगा। तो इस ए पॉइंट से लेके ए प्राइम तक का डिस्टेंस क्या है, टू ए के बराबर है, जिसको आप बोलते हो लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। इसी तरह बी और बी डैश, ठीक है, ये पूरा माइनर एक्सिस था, लेकिन अगर लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस की बात की जाए तो इस वाले की लेंथ क्या होगी, इतना बी था इतना भी बी था, तो टोटल क्या हो जाएगा, टू बी के बराबर हो जाएगा। और अगर आपको बोला जाए सेमी मेजर एक्सिस निकालो तो मेजर एक्सिस का हाफ, अच्छा सेमी मेजर एक्सिस नहीं, ज्यादा अच्छा वर्ड है length of semi major axis, ठीक है, तो आप इसको हाफ कर दो, टू ए का हाफ क्या हो जाएगा, ए के बराबर, मतलब जस्ट इतनी लेंथ आपसे पूछी जा रही है। और इसी तरह सेमी माइनर एक्सिस क्या हो जाएगा, इतना सा हो जाएगा। एक और चीज एसेंट्रिसिटी होती है सी अपॉन ए, सी की value in term of eccentricity भी आप निकाल सकते हो, ए ई, मतलब एक उधर ले जाओ ना तो सी बराबर हो जाएगा ए ई के, तो इस तरह भी आप इसको लिख सकते हो। चार जितने भी छोटे छोटे पॉइंट थे मैंने सब क्लियर कर दिए हैं Ellipse से रिलेटेड। अगर कोई बात याद आई तो मैं बता दूंगा आप लोगों को। मैं कुछ मिटा रहा हूं यहाँ पे ताकि Hyperbola मैं समझा सकूं।